नमस्कार दोस्तों, Blisstrading के डेली एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, किस डायरेक्शन में हम लोग ट्रेड कर सकते हैं ट्यूसडे को। गाइस, आप हमारा कल का वीडियो देखिए, मैंने क्या कहा था कि अगर मार्केट गैप अप खुलेगी, ठीक है, जबकि हमको एक्सजीएक्स में दिखा रहा था मार्केट गैप अप खुलेगी तो हमको कैसे ट्रेड करना था। गैप अप खुलेगी तो हम डे क्लोजिंग के टूटने का वेट करेंगे और डे डे क्लोजिंग टूटेगा तभी हम पुट की पोजीशन में जाएंगे, और गैप अप खुलने के बाद 18,000 को तोड़ेगा तो हम मार्केट में कॉल की पोजीशन बनाएंगे और हमारा पहला टारगेट रहेगा 18,100, 100 के बाद हम लोग 200 तक का टारगेट रखे थे, ठीक है। तो आप देखोगे मार्केट ने गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद 18,000 का लेवल टूटने के बाद इजीली हमको 18,100 तक का टारगेट मिल गया। उसके बाद मार्केट ने लगभग लगभग 140 तक गई, 18,140 तक, वहां से रिजेक्शन लेके फिर से मार्केट ने 18,000 तक रिटेस्ट किया और अभी 18,100 के आसपास मार्केट ने क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो अब हमको ट्यूसडे कैसे ट्रेड करना है चलिए देखते हैं। मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, ठीक है, फ्लैट खुलने के बाद ये जो लो है 18,000 का, इसके नीचे अगर मार्केट आएगी तभी हम लोग यहाँ पुट की पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। फ्लैट खुलने के बाद जब तक मार्केट 18,000 के नीचे नहीं आएगी तब तक हम लोग पुट की पोजीशन नहीं बनाएंगे। उसके बाद कैसे ट्रेड करना है, फ्लैट खुल के अगर मार्केट ऊपर चलना शुरू होती है तो हम लोग यहाँ पे 18,100 के ऊपर अगर मार्केट निकलती है, ठीक है, 18,100 के ऊपर मार्केट निकलती है तो हम लोग यहाँ कॉल की पोजीशन बनाएंगे। लेकिन एक सेफ साइड के लिए हम लोग यहाँ पे क्या लेंगे, 18,130 का लेवल मार्क कर लीजिए, ठीक है। ये लेवल जब भी टूटेगा तब हम लोग और कॉल की पोजीशन में आएंगे फ्लैट खुलने के सिनेरियो में। फ्लैट खुल के अगर मार्केट 130 के ऊपर निकलती है तो हम लोग यहाँ पे कॉल की पोजीशन में आएंगे। टारगेट हमारा रहेगा 200 तक, ठीक है। 200 के ऊपर भी अगर मार्केट निकलती है तो हम लोग यहाँ पे स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए चलेंगे, ठीक है। ये फ्लैट खुलने के सिनेरियो में है। मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुल के नीचे चलना शुरू होती है तो जब तक 18,000 का लेवल नहीं टूटेगा तब तक हम लोग पुट की पोजीशन नहीं बनाएंगे। ये हमारा फ्लैट खुलने के सिनेरियो है। इन केस मार्केट बड़ा गैप अप खुलती है, अगेन गैप अप खुलने के सिनेरियो में हम लोग कैसे करेंगे, यहाँ पे आज की क्लोजिंग के टूटने का वेट करेंगे, ठीक है, तब हम लोग यहाँ पे पुट की पोजीशन बनाएंगे। और गैप अप खुल के मार्केट 18,200 के ऊपर निकल निकलेगी तब हम लोग यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाएंगे। अदरवाइज यहाँ पे कॉल की पोजीशन जब तक 200 का लेवल नहीं टूटेगा हम लोग गैप अप के सिनेरियो में नहीं बनाएंगे, ठीक है। गैप अप के सिनेरियो में 200 का लेवल टूटना जरूरी है, तभी हम लोग यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाएंगे। और गैप अप खुल के अगर डे क्लोजिंग को तोड़ती है तो हम लोग यहाँ पे पुट की पोजीशन बना सकते हैं। बड़े गैप डाउन के सिनेरियो में अगेन अगर मार्केट 18,000 के नीचे खुलती है, ध्यान दीजिए, अगर मार्केट 18,000 के नीचे खुलती है तब हम लोग यहाँ पे प्राइस एक्शन देखेंगे। अगर फर्स्ट रेड कैंडल 15 मिनट की रेड कैंडल बनती है तो उस कैंडल के हाई का स्टॉप लॉस लगा के हम लोग नीचे की तरफ जा सकते हैं। लेकिन मार्केट को कब यहाँ पे 18,000 के आसपास है, उसके नीचे खुलना ज़रूरी है। और मान लीजिए इसके थोड़ा सा 18,000 के ऊपर खुलती है, 18,000 के ऊपर खुलती है तो फिर उस सिनेरियो में हम लोग यहाँ पे 18,000 के टूटने का वेट करेंगे। और या फिर अगर 18,000 के ऊपर खुलती है और यहाँ पे डे क्लोजिंग को तोड़ती है तो हम लोग यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाएंगे। ने, नेगेटिव कैंडल का सिनेरियो कब है? जब मार्केट 18,000 के नीचे खुलेगी तब की बात करूँ, ठीक है। तो ये हमारा निफ्टी का लेवल है। वीडियो को बार बार सुनिएगा तो आपको लेवल समझ में आएंगे और किस तरह से उसमें एंट्री लेनी है ये भी आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलिए बैंक निफ्टी देख लेते हैं। बढ़िया, देखिए बैंक निफ्टी भी मैंने कहा था गैप अप खुलेगी तो गैप अप खुलने के सिनेरियो में जब तक मार्केट डे क्लोजिंग नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग पुट की पोजीशन में नहीं जाएंगे। आप देखिए वहीं से मार्केट ने एग्जैक्ट सपोर्ट लिया और वहां से मार्केट ने कंटिन्यू ऊपर का रास्ता दिखाया हमको। यहाँ पे हमने कहा था कि 400 का लेवल टूटेगा तो हम लोग इजीली 600 तक जा सकते हैं और आप देखिए कितना इजी हमको वन वे 600 तक का टारगेट इजीली मिल गया। अब वहां से मार्केट ने रिजेक्शन लेके आप देखेंगे कि 400 का फिर से सपोर्ट लिया और 600 के आसपास मार्केट ने क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो अब हमको कैसे ट्रेड करना है? मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद अगर मार्केट 400 के लेवल को तोड़ेगी तभी हम लोग यहाँ पे पुट का पोजीशन बनाएंगे, अदरवाइज हम लोग पुट की पोजीशन नहीं बनाएंगे। जब तक 400 का लेवल नहीं आएगा तब तक हम लोग पुट की पोजीशन नहीं बनाएंगे। एक और चीज़ अगर आप देखोगे इसमें inverse kind of head and shoulder pattern हमको दिख रहा है। अगर आप देखोगे ये छोटा सा शोल्डर, फिर अपना यहाँ बड़ा सा हेड और एक ये छोटा शोल्डर, अगर मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट देती है तो हम लोग कैसे ट्रेड करेंगे? मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद जब तक मार्केट यहाँ पे 700 के ऊपर नहीं निकलेगी तब तक हम लोग कॉल की पोजीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है। फ्लैट खुल के 700 का लेवल तोड़ेगी तब हम लोग यहाँ कॉल की पोजीशन बनाएंगे और हमारा पहला टारगेट रहेगा यहाँ पे 800। 800 के बाद हम लोग सीधे 4300 तक का लेवल देख सकते हैं इंट्राडे में, ठीक है। कल के सिनेरियो में अगर 700 तोड़ेगी फ्लैट खुल करके तो हम लोग का पहला टारगेट 800, 800 के बाद सीधे हम लोग यहाँ पे 43,000 तक के लेवल देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए चल सकते हैं, ठीक है। फ्लैट खुलने के सिनेरियो में अगर मार्केट 400 तोड़ेगी तब हम लोग यहाँ पे पुट की पोजीशन बनाएंगे। बड़े गैप अप के सिनेरियो में मान लीजिए मार्केट यहाँ पे खुलती ही 800 के आसपास है तो यहाँ पे हम लोग फिर ना पॉजिटिव कैंडल देखेंगे। अगर मान लीजिए फर्स्ट 15 मिनट में यहाँ पे पॉजिटिव कैंडल बनती है तो हम लोग उस कैंडल के लो का स्टॉप लॉस लगा के कॉल की पोजीशन में बैठ सकते हैं। टारगेट हमारा 43,000 तक रहेगा, ठीक है। और मान लीजिए मार्केट गैप अप खुल के आज की क्लोजिंग को तोड़ती है तो हम लोग यहाँ पे पुट की पोजीशन बना सकते हैं। बड़े गैप डाउन के सिनेरियो में कैसा है, बड़ा गैप डाउन खुलता है और मान लीजिए 400 के नीचे ही खुलती है तब हम लोग यहाँ पे 15 मिनट की नेगेटिव कैंडल देखेंगे, उस कैंडल के हाई का स्टॉप लॉस आके हम लोग पुट की पोजीशन में जा सकते हैं। और अगर मान लीजिए मार्केट यहाँ पे 400 के ऊपर कहीं खुलती है आसपास, लेकिन आज की क्लोजिंग के नीचे खुलती है तो यहाँ पे हम लोग आज की क्लोजिंग के टूटने का वेट करेंगे, तब हम लोग यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाएंगे। टारगेट जो लेवल दिए हुए हैं वो हमारा टारगेट रहेगा। हम धीरे धीरे यहाँ पे एसएल ट्रेल करते हुए जाएंगे। और मान लीजिए यहाँ पे गैप डाउन खुल के 400 के लेवल को तोड़ती है, तब हम लोग यहाँ पे पुट की पोजीशन बनाएंगे। वीडियो को बार बार ध्यान से सुनिएगा ताकि आपको लेवल समझ में आएगा, एंट्री किस जगह पे लेनी, कैसे लेनी है, आपको क्लियर इसमें समझ में आएगा। गाइज लाइव मार्केट सिनेरियो के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। आपको हम यहाँ पे लाइव मार्केट सिनेरियो चार्ट से रिलेटेड, स्टॉक से रिलेटेड शेयर करते रहते हैं, जिससे आपको ट्रेड लेने में और भी आसानी होगी। चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और भी लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि हम इसी तरह की लर्निंग उन तक पहुंचा सके। Thank you very much.